आपके पास Motorola edge 30 सीरीज़ का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप caller id announcement की प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप जाएंगे डायलर पे और थ्री लाइन पे जाएंगे, सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। इस टाइप से ऑप्शन आएगा, आपको स्क्रॉल कर लेना है। caller id announcement के ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। आप सबसे ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे आपको इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिलेगा, दो तीन ऑप्शन। अगर बाई चांस ये वाला सिलेक्टेड है और आपकी कॉल अनाउंस होती है तो इसको आप नेवर कर लेंगे तो आपकी कॉल अनाउंस नहीं होगी। जैसे बताता है ना कि this person की कॉल आ रही है, चिल्ला के बताता है ये। और या फिर आपका हेडफोन वाला सिलेक्टेड है तो आप टर्न ऑफ कर लेंगे। वैसे अगर आपको सेट करना है तो मैं आपको बता देती हूँ, ऑलवेज में हमेशा शो कर, कॉल अनाउंस करता है, चाहे आपका हेडफोन लगा है चाहे नहीं। और when using headset में सिर्फ आपका हेडसेट पे ही अनाउंस करता है, जब आप गाने वगैरह सुन रहे हैं या कुछ आपने बात कर रही है किससे, तो अनाउंस करता है this person की कॉल आ रही है। और नेवर पे हटा सकते हैं। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।